अगर आप लोग भी Tata punch लेने की सोच रहे हो तो ये वीडियो आप लोगों के लिए होने वाली है। बता देता हूँ कि गाड़ी का facelift जो है वो बहुत जगहों पे देखा गया है टेस्ट होते हुए। सुनने में आ रहा है कि गाड़ी का काम जो है वो ज़ोरों शोरों से चल रहा है और गाड़ी जो है वो बहुत ही जल्द लॉन्च हो सकती है। कब गाड़ी लॉन्च होगी, क्या गाड़ी के प्राइस होंगे, कितने वेरिएंट्स में गाड़ी आने वाली है, पूरी डिटेल से आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना, आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है ये वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। टाटा कंपनी हमेशा पंच के अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस करती आई है और जब जब पंच के अंदर चेंजेस हुए हैं तब तब लोगों को गाड़ी जो है वो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है। तो भाई सबसे पहले गाड़ी जो है वो पेट्रोल में आई थी, लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिखाया था उसके ऊपर। उसके बाद गाड़ी जो है वो CNG के अंदर आई, ICNG के अंदर। उसके बाद और भी ज़्यादा लोगों ने प्यार दिखाया। बट अब कुछ ही टाइम पहले आप लोगों ने देखा होगा कि Tata punch EV में आई है। तो भाई EV में भी लोगों ने बहुत ही ज़्यादा प्यार दिखाया है और लोगों को Tata punch EV जो है वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही है, क्योंकि भाई गाड़ी का जो फ्रंट लुक है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो गया है। तो भाई अब पेट्रोल और CNG के अंदर भी गाड़ी का जो facelift है वो आ रहा है। तो भाई आप लोगों को इस बार पीछे की तरफ आप लोग ध्यान से देख सकते हैं गाड़ी को। तो भाई सबसे पहले तो थ्रोटल थेरेपी को स्पेशल thanks जिन्होंने इस गाड़ी की वीडियो बनाई। तो भाई देखो गाड़ी जो है वो रोड पे चलने लग रही है, कैमोफ्लेज में ढकी हुई। भाई आप लोग गाड़ी के रियर लुक्स को ध्यान से देख सकते हैं कि रियर में आप लोगों को ज़्यादा चेंजेस देखने में नहीं लग रहे हैं। भाई आप लोगों को पीछे की तरफ जो टेल लाइट है वो सेम देखने में मिल रही है। हो सकता है जब गाड़ी लॉन्च हो आप लोगों को कनेक्टेड टेल लैंप देखने को मिल जाए, क्योंकि भाई आजकल छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी गाड़ी के अंदर टेल लैंप जो है वो कनेक्टेड देखने में मिल रही है। तो भाई हो सकता है कि आप लोगों को भी कनेक्टेड टेल लैंप देखने को मिल जाए। भाई पीछे की तरफ आप लोगों को 4 पार्किंग सेंसर्स देखने को मिलेंगे। भाई क्लैडिंग जो है वो सेम आप लोगों को रहने वाली है, जो अभी क्लैडिंग चल रही है Tata punch के अंदर सेम वही क्लैडिंग रहने वाली है। साइज़ बड़ा नहीं किया गया है क्लैडिंग का। वाइपर्स सेम जगह दिए गए हैं। शार्क फिन एंटीना गाड़ी के अंदर आएगा और भाई बम्पर में ही गाड़ी के नंबर प्लेट इस बार देखने को मिलेगी। बात कर रहे गाड़ी के अलॉयज़ की, तो भाई अलॉयज़ का जो डिज़ाइन है इस बार थोड़ा सा यूनिक रहने वाला है। काफ़ी बढ़िया आप लोगों को डायमंड कट अलॉयज़ देखने में मिलेगा। भाई बात करते हैं गाड़ी के इंटीरियर की, तो भाई इंटीरियर आप लोग ध्यान से देख सकते हैं। हालांकि इतना क्लियर तो नहीं है इंटीरियर, बट फिर भी थोड़ा बहुत पता तो चल ही रहा होगा कि भाई आप लोगों को इस बार डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलने वाला है। भाई देखो काफ़ी अच्छी बात है कि इस बार कंपनी जो है वो छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान दे रही है। भाई आप लोगों को इस बार स्टीयरिंग जो है वो भी न्यू लोगों के साथ देखने में मिलेगा, जैसे कि आप लोगों को टाटा नेक्सन के अंदर स्टीयरिंग देखने को मिलता है, सेम उसी तरह का स्टीयरिंग देखने को मिलेगा। भाई इस बार 10.25 इंची की इंफोटेनमेंट डिस्प्ले देखने को मिलेगी और भाई डिस्प्ले के नीचे ही आप लोगों को टच कंट्रोल्स इस बार गाड़ी के अंदर देखने को मिलेंगे।
हालांकि इतने क्लियर नहीं है जैसे आप लोगों को पंच ईवी के अंदर कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं, सेम उसी तरह के कंट्रोल्स आप लोगों को गाड़ी के अंदर देखने को मिलेंगे। बात करें सेफ्टी की तो भाई गाड़ी जो है वो 5 स्टार रेटेड गाड़ी है और हो सकता है कि facelift गाड़ी भी 5 स्टार ही लाए। भाई आप लोगों को गाड़ी के अंदर सनरूफ तो पहले भी मिलती थी और अभी भी गाड़ी के अंदर सनरूफ देखने को मिलेगी। भाई साथ ही साथ सुनने में आ रहा है कि इस बार गाड़ी की फ्रंट की 2 सीट्स जो हैं वो वेंटिलेटेड सीट्स देखने को मिल सकती हैं। बात करें गाड़ी के फ्रंट लुक्स की तो भाई फ्रंट से इस बार आप लोगों को गाड़ी के अंदर कनेक्टेड DRLs देखने को मिल सकती है। जी हाँ गाइस, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि अभी हाल ही में टाटा ने अपनी सफारी, हैरियर, नेक्सन और पंच ईवी के अंदर एक कनेक्टेड DRLs देखने को मिली है। तो भाई हो सकता है कि आप लोगों को टाटा पंच के अंदर भी facelift जो आ रहा है उसके अंदर आप लोगों को कनेक्टेड DRLs देखने को मिल सकती हैं। भाई साथ ही साथ कनेक्टेड DRLs के नीचे ही आप लोगों को साइडों में दोनों तरफ बम्पर में हेडलाइट देखने को मिलेगी। हेडलाइट जो है वो भी काफ़ी अच्छी रखी गई है इस बार, LED के अंदर देखने को मिलेगी। और भाई साथ ही साथ बोनट का जो साइज़ है वो पहले के मुकाबले थोड़ा सा बढ़ा दिया जाएगा। गाड़ी के अंदर 360 डिग्री व्यू आप लोगों को देखने को मिल सकता है। 2024 में टाटा अपनी 3 गाड़ियां लॉन्च कर सकते हैं। फर्स्ट टाटा ऑल्ट्रोस रेसर। भाई टाटा ऑल्ट्रोस को काफ़ी जगहों पे टेस्ट होते हुए देखा जा रहा है और अभी हाल ही में भारत एक्सपो में भी देखा गया था कि गाड़ी जो है वो रेडी हो चुकी है, बहुत ही जल्द गाड़ी लॉन्च हो सकती है। सेकंड tata curvv. भाई tata curvv को फर्स्ट टाइम ऑटो एक्सपो 2023 में देखा गया था और तब से ही लोग इस गाड़ी के बहुत ही ज़्यादा दीवाने हैं। बहुत लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि गाड़ी जो है वो लॉन्च कब होएगी। तो भाई गाड़ी का काम जो है वो पूरा हो चुका है और बहुत ही जल्द गाड़ी जो है वो लॉन्च हो सकती है। तो भाई अगर आप लोगों को tata curvv से रिलेटेड वीडियो देखनी है तो वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाल रखी है, लिंक मैं आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग लिंक पे क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं। थर्ड गाड़ी आती है टाटा पंच। भाई हाल ही में टाटा पंच EV launch हुई है, तो हो सकता है कि कुछ टाइम बाद टाटा पंच का facelift वर्जन आए पेट्रोल और CNG में। अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि टाटा पंच EV launch हुई है, तो भाई मुश्किल है कि गाड़ी जो है वो पेट्रोल और CNG में इतनी जल्दी लॉन्च हो जाए। बाकी उम्मीद की जा रही है कि 2024 में टाटा पंच facelift जो है वो लॉन्च हो सकती है। बात करते हैं गाड़ी के इंजन्स के बारे में, तो भाई आप लोगों को गाड़ी जो है वो पेट्रोल और CNG के अंदर तो देखने को मिलेगी ही, और साथ ही साथ सुनने में आ रहा है कि इस बार गाड़ी के अंदर एक न्यू इंजन ऐड हो सकता है, वो है टर्बो इंजन। जी हाँ गाइस, बता देते हैं, कंफर्म नहीं है, बस सुनने में आया है कि गाड़ी के अंदर टर्बो इंजन ऐड हो सकता है। बात करते हैं गाड़ी के माइलेज के बारे में, तो भाई पेट्रोल में मैनुअल ट्रांसमिशन में गाड़ी की जो माइलेज है वो 20 किलोमीटर पर लीटर की रह सकती है।
बात करते हैं पेट्रोल ऑटोमेटिक की माइलेज के बारे में, तो भाई ऑटोमेटिक की जो माइलेज है वो थोड़ी सी कम हो जाती है, तो 18.5 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज देखने में मिल सकती है। बात करते हैं सीएनजी की, तो सीएनजी में जो माइलेज है वो आप लोगों को 27 किलोमीटर पर केजी की रह सकती है। बात करते हैं गाड़ी के एक्स शोरूम बेस मॉडल के प्राइस की। भाई देखो अभी तक तो वैसे गाड़ी के जो प्राइसेस है वो नहीं आए हैं, बाकी उम्मीद की जा रही है कि इस बार गाड़ी के जो प्राइसेस हैं वो पहले के मुकाबले थोड़े से बढ़ सकते हैं। जी हाँ गाइस, क्योंकि आप लोगों को इस बार बहुत सारे फीचर्स गाड़ी के अंदर देखने को मिलेंगे, तो भाई गाड़ी का जो प्राइस है वो थोड़ा सा तो बढ़ सकता है। अभी तक गाड़ी के प्राइस नहीं आए हैं, बाकी उम्मीद की जा रही है कि जो मैं आप लोगों को प्राइस बताऊंगा उसी के आसपास गाड़ी जो है वो देखने को मिल सकती है। तो भाई गाड़ी का बेस मॉडल जो प्राइस है वो 6,10,000 रुपये से स्टार्ट हो जाएगा और टॉप एंड वेरिएंट जो है वो 10.5 लाख रुपये तक का देखने को मिल सकता है एक्स शोरूम प्राइस। वीडियो करते हैं यहीं एंड। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों के Tata punch facelift से रिलेटेड कोई डाउट्स हैं तो आप लोग अपने डाउट्स कमेंट में जाके बता सकते हैं, हम आप लोगों के सारे डाउट्स नेक्स्ट वीडियो में क्लियर कर देंगे। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, हमारे चैनल Anil Singh को सब्सक्राइब करना। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।